हेलो दोस्तों, मैं संदीप, नए एपिसोड में आप सबका स्वागत है। सबसे पहले आप लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है dream eleven में team चुनने का सही तरीका। dream eleven पे लाखों करोड़ों यूजर रोज खेलते हैं, लेकिन team चुनने का जो सही तरीका है वो कुछ ही लोगों के पास होता है, इसीलिए उनकी रैंक आती है, वो लाखों रुपए हज़ारों रुपए जीतते हैं। और हमारी तो रैंक छोड़ो दोस्तों, एंट्री फीस भी वापस नहीं मिल पाती है। दोस्तों आप इस वीडियो को बारीकी से पूरा देखिए, आपको इस वीडियो को देखने के बाद ऐसा लगेगा कि हम वास्तव में हमारी team क्रिएट करना अब सीखेंगे या अब हम तरीके से team को क्रिएट कर पाएंगे। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम ख़राब करे हम आज जानते हैं कि हमको dream eleven पे जब हम कॉन्टेस्ट खेलते हैं तो team किस तरीके से हमको चुनना चाहिए। चलिए दोस्तों, वो मेन मेन मुख्य मुख्य मैं आपको पॉइंट बताता हूँ। जब भी दोस्तों हम team बनाते हैं ग्यारह प्लेयर की, सबसे जो हमको काम नहीं करना है मैं वो चीज़ें बताऊंगा दोस्तों। team तो आप बना ही लेंगे, लेकिन हमको क्या गलती हम जो कर रहे हैं या करते हैं तो उनको अब आगे नहीं करना है। पहला दोस्तों, wicket keeper. Wicket keeper keeper दोस्तों विकेट कीपर हमेशा आपको वो लेना है जो दोनों team में से ज़्यादा बेटर है, उसके रिकॉर्ड के हिसाब से, उसके मैच खेलने के अनुभव के हिसाब से या उसकी परफॉर्मेंस के हिसाब से। दोनों के ऊपर सेम तो होंगे नहीं, ये तो आपको भी पता है। दोनों टीमें सेम हो सकती है, मान लीजिए Australia Africa, Bharat New Zealand, Afghanistan Bangladesh, टीमें सेम हो सकती है मैच में, लेकिन दोनों कीपर सेम नहीं होते। हमेशा जब आप विकेट कीपर चुने उसके credit credit score credit score के आधार पर ही कीपर आपको लेना है। जब भी आप dream eleven पर डायरेक्ट team बना रहे हैं दोस्तों, कीपर हमेशा क्रेडिट के हिसाब से ले, जैसे कि आठ, आठ पॉइंट पाँच, नौ, नौ पॉइंट पाँच। जिस भी विकेट कीपर के दोस्तों क्रेडिट ज़्यादा है, सेल बाय, हमें उसी को कीपर लेना है। या फिर जिस विकेट कीपर के चांस प्ले चांस जिसके सबसे ज्यादा है अच्छा परफॉर्म करने के, उसी को हमको कीपर लेना है। ये पहला पॉइंट है दोस्तों, ये हमेशा ध्यान रखिए रखिएगा दोस्तों। अब समझते हैं दोस्तों दूसरा पॉइंट। दूसरा पॉइंट दोस्तों, ऑल राउंडर।
अब सोचोगे दोस्तों मैंने ऑलराउंडर क्यों लिखा। दोस्तों जब भी हम ऑलराउंडर लेंगे, हमको दोनों टीमों में से जो भी हम ऑलराउंडर लेते हैं या दोनों तरफ से लेंगे या जो भी हमारी सिचुएशन है इस मैच की, हमको फाइव और सिक्स डाउन हमेशा हमको ऑलराउंडर पांचवें छठे नंबर का ही लेना है, ये ध्यान रखिएगा दोस्तों। जब भी हम टीम क्रिएट करेंगे ऑलराउंडर हमको पांचवें और छठे नंबर पे जो आता है बल्लेबाजी करने उसी को लेना है, क्योंकि हम ऑलराउंडर इसलिए लेते हैं दोस्तों कि वो अपना परफॉर्मेंस दोनों तरफ से दे, बॉलिंग में भी बैटिंग में भी। तो बैटिंग में परफॉर्मेंस जब दे पाएगा दोस्तों जब वो डाउन उसका पांचवा छठा होगा। सातवें नंबर पे आने का तो बहुत कम, दस में से एक मैच में औचित्य होता है, इसलिए हमको पॉइंट वो ज़्यादा नहीं दे पाएगा। और इसमें एक चीज़ और याद रखनी है दोस्तों, जब भी हम कैप्टन या वाइस कैप्टन मैच के आधार पे अगर ऑलराउंडर की तरफ जाएंगे ना, तो पहली प्राथमिकता पांचवें नंबर पे ही रहेगी। जो पांचवें नंबर पे यानी कि पहले डाउन पे जो ऑलराउंडर आता है ना इन दोनों में से पांचवा नंबर जो है उसी को हमको सी या वी सी लेना है। ये दूसरा पॉइंट ध्यान रखिएगा दोस्तों, ये बहुत बारीक पॉइंट है। इन पॉइंट के मदद से हम अपना क्रेडिट, अपने पॉइंट बढ़ा सकते हैं, उसी के आधार पर रैंक आती है दोस्तों, ये ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। अब तीसरा दोस्तों, तीसरा पॉइंट है बैटर्स। दोस्तों बैटर्स जब भी हम चुनते हैं, इस पे हमें एक महत्वपूर्ण चीज का ध्यान रखना है बैटर्स चुनते टाइम। दोस्तों जब भी अगर लो स्कोरिंग मैच होगा, हम कभी भी ऊपर के फर्स्ट सेकंड ओपनर जो होते हैं, दोनों ही टीम के ओपनर्स में से किसी को भी कभी भी कप्तान नहीं बनाएंगे। ये पॉइंट ध्यान रखिएगा दोस्तों, ये बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट बता रहा हूं मैं। जब भी लो स्कोरिंग मैच होगा कभी भी हमको बैटर्स में से कप्तान बनाना ही नहीं है। और जब भी हाई स्कोरिंग मैच होगा ना दोस्तों, हमें कप्तान हमेशा इन्हीं में से बनाना है, दोनों तरफ में से किसी से भी आप बनाएंगे, कप्तान हमेशा हमको हाई स्कोरिंग मैच में ओपनर में से ही बनाना है। सबसे ज़्यादा पॉइंट यही देंगे हाई स्कोरिंग मैच में कप्तान के तौर पे जब ये रहेंगे। ये तीसरा पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इसका भी ध्यान रखिए। बैकअप प्लेयर्स, हम चार प्लेयर लेते हैं दोस्तों टीम क्रिएट करने के बाद, जो बैकअप्स होते हैं, किसी वजह से कोई प्लेयर नहीं खेल पाता है तो हम बैकअप में किसी को भी ले लेते हैं। हमेशा ध्यान रखना दोस्तों, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा बैकअप लेंगे तो हम बैटर, ही लेंगे। पहला और दूसरा बैकअप हमको बैटर ही लेना है, जो हम किसी वजह से उनको नहीं ले पाए, जो टॉप क्लास के बैटर जो छूट जाते हैं ना। मान लीजिए कि आठ बैटर से हमने पांच बैटर लिए हैं, दो तीन बाकी रह गए थे, उन्हीं बैटर्स को यहाँ पे आप लेना। तीसरे नंबर पे ऑलराउंडर को ले लेना, चौथे पे बॉलर को ले लेना। यहाँ तक तो चार तक तो जाती ही नहीं है, एक या दो पर ही टीम अनाउंस होने के बाद अगर चेंज करना पड़ सकते हैं या किसी वजह से दो प्लेयर जो हमने टीम में चुने हैं वो नहीं खेल रहे हैं और हमको बैकअप लेना पड़ गया, तो हमको एक या दो की जरूरत पड़ती है जो हम बैकअप टीम में लेंगे। तो बैकअप टीम में दोस्तों आप पहला और दूसरा बैटर ही लेना है। दोस्तों हमेशा सबसे ज़्यादा चांस चलने के होते हैं बैटर के। अगर किसी वजह से अनाउंस के बाद अगर हमारे दो प्लेयर चेंज हो जाते हैं ना, तो ये बैटर ही हमको लेने हैं, यही हमको पॉइंट दिलाएंगे, ध्यान रखना दोस्तों। दोस्तों पांचवा और अंतिम और सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट, बैलेंस टीम। दोस्तों जब भी हम टीम क्रिएट करेंगे हमको टीम बैलेंस ही चुननी है। थोड़ा बहुत जो चेंज होता है वो हम बाद में कर ही लेंगे टॉस के दौरान, लेकिन जब हम बैलेंस टीम चुनेंगे तो हमारा सबसे पहला माइंडसेट क्या होना चाहिए टीम चुनने के लिए, वो होगी बैलेंस टीम। बैलेंस टीम चुनने का मैं आपको तरीका भी बता देता हूँ दोस्तों। पाँच दो सात चार चार, ये आपके बैटर, ये आपके ऑलराउंडर, ये आपके बॉलर। ये आपका तरीका रहेगा दोस्तों टीम चुनने का। जब भी आप टीम क्रिएट करेंगे, पांच आपको दोनों टीम में से मिला के पांच बैट्समैन लेने हैं, जिसमें कीपर भी होगा, दो ऑलराउंडर लेने हैं, सात और चार बॉलर लेने हैं। ये हमारी बैलेंस टीम रहेगी। अब टॉस के दौरान हाई लो वेदर ये सारी चीज़ें देखने के बाद हम करेक्शन कर सकते हैं, लेकिन टीम जब हम शुरू में चुनेंगे ना तो ये बैलेंस टीम ही हमको चुननी है, ये याद रखिएगा दोस्तों। तो दोस्तों ये बहुत बेसिक से पॉइंट थे, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट भी यही है जब हम टीम क्रिएट करते हैं dream eleven में। ये बहुत साधारण जानकारी थी दोस्तों जो मैंने आप तक पहुंचाई है, आपके लिए नई हो सकती है, अचंभित हो सकती है, शायद आपने इस तरह से इन चीज़ों पे ध्यान नहीं दिया होगा। तो इन चीज़ों पे आपको बहुत बारीकी से ध्यान देना है टीम चुनते हुए और अच्छी टीम क्रिएट करनी है। आप मेरा वीडियो देखते रहिए, लाइक और शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और कुछ आपके जो भी सवाल हैं तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए, मैं उनको दूर करने की कोशिश करूँगा। और मेरी तरफ से आपको ऑल the best.